ओम पितृदेवताभ्यो नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे Vastu Gyan Ganga यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको पितृ अमावस्या से संबंधित जानकारी दूंगा। इस बार अमावस्या पर बहुत ही अच्छा योग बन रहा है। अमावस्या के दिन कौन-कौन से ऐसे उपाय करने हैं जिससे आपको हर प्रकार का सुख और वैभव प्राप्त होगा, आपके ऊपर से पितृदोष दूर हो जाएगा। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में अमावस्या को विशेष तिथि माना गया है। मान्यता है कि इस दिन किए गए उपाय टोटके विशेष ही शुभ फल प्रदान करते हैं। अतः जीवन में आ रही समस्या परेशानियों को दूर करने के लिए अमावस्या पर यह उपाय उपाय अवश्य करने चाहिए। दोस्तों, अमावस्या के दिन पितृ पूजा करने से पितृदोष दूर हो जाता है। अगर आपके ऊपर पितृदोष है तो कई प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, इसलिए विशेष रूप से ध्यान रखें और जब भी अमावस्या आए तो पितरों की पूजा जरूर करें। दोस्तों, अगर आपके ऊपर पितृदोष है या देवीय दोष है तो कई प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, जैसे धन का ना होना, शरीर में रोग का होना, किसी न किसी को सदा ही कोई ना कोई परेशानी लगी रहना, घर में कलेश होना, धन का ना आना, व्यापार अच्छा ना चलना, विवाह का ना होना, संतान का ना होना, कई प्रकार की परेशानी आ सकती हैं। तो इसलिए आज हम आपको ऐसे ही उपाय बताने वाले हैं। अगर ये उपाय आप करते हैं तो आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। प्रत्येक अमावस्या को पीपल वृक्ष पर पितरों के नाम से जल चढ़ाना चाहिए। ओम पितृदेवताभ्यो तर्पयन्ताम कह करके जल चढ़ा करके परिक्रमा करनी चाहिए। प्रत्येक अमावस्या के दिन गौ माता का पूजन करना चाहिए। अमावस्या के दिन गौ माता की पूजा करने से सभी प्रकार की मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। अमावस्या के दिन सुबह स्नान आदि करने के बाद आटे की गोलियां बनाएं। गोलियां बनाते समय भगवान का नाम लेते रहें। इसके बाद समीप स्थित किसी तालाब या नदी में जाकर ये आटे की गोलियां मछलियों को खिला दें। इस उपाय से आपके जीवन की अनेक परेशानियों का अंत हो जाएगा और कर्ज भी दूर हो जाता है। दोस्तों, नंबर दो, इस दिन काली चींटियों को शक्कर मिला हुआ आटा खिलाएं। ऐसा करने से आपके सभी योग, जो भी रुकावटें आ रही हैं वो दूर होंगी और अच्छे योग बन जाते हैं। इससे रोग भी दूर होते हैं। अगर आपके शरीर में कोई रोग है तो वह भी दूर होगा। पुण्य कर्म उदय होते हैं। यही पुण्य कर्म आपकी मनोकामना पूरी करने में सहायक होते हैं। दोस्तों, नंबर तीन, इस दिन काल सर्प दोष के निवारण हेतु सुबह स्नान के बाद चांदी से निर्मित नाग नागिन की पूजा करें। सफ़ेद पुष्प के साथ इसे बहते हुए जल में प्रवाहित करें। काल सर्प दोष से राहत पाने का यह बहुत ही अच्छा और आसान उपाय है। दोस्तों, बेरोजगार व्यक्ति को अमावस्या की रात उपाय करने से विशेष लाभ मिलता है। आपको यह उपाय जरूर करने चाहिए। इन उपायों को करने से आपको विशेष लाभ मिलता है और आपकी मनोकामना पूरी हो जाती है। दोस्तों, नंबर चार, बेरोजगार व्यक्ति अगर अमावस्या की रात ये उपाय करे तो अवश्य आपको रोजगार प्राप्त होगा, नौकरी मिलेगी। इसके लिए एक नींबू को साफ करके सुबह से ही अपने घर के मंदिर में रख दें। फिर रात के समय इसे सात बार बेरोजगार व्यक्ति के सिर से उसार लें और चार बराबर भागों में काट लें। देखो, यह उपाय दो व्यक्ति कर सकते हैं। एक तो आपके शरीर में कोई रोग है या आपको नौकरी नहीं मिल पा रही है, तो आपको क्या करना है, एक साबुत नींबू लेना है जिसे में दाग ना हो और उसे रात में सात बार उस व्यक्ति के ऊपर से उसार लें जिसके नाम से उपाय कर रहे हैं। उसके बाद में इस नींबू के चार टुकड़े कर लें, फिर एक चौराहे पर जाकर चारों दिशाओं में इसको फेंक दें। इस उपाय से बेरोजगार व्यक्ति को लाभ मिलने की संभावना होती है। अगला उपाय, जिसे काल सर्प दोष हो उन व्यक्तियों को अमावस्या के दिन किसी अच्छे पंडित से अपने घर में शिव पूजन व हवन जरूर कराना चाहिए। साथ ही अगर आपके ऊपर पितृदोष है तब भी आपको इस दिन जरूर हवन करवाना चाहिए। ऐसा करने से आपके सभी मनोरथ पूरे हो जाते हैं और आपके ऊपर सदा ही पितरों का आशीर्वाद बना रहता है। अगला उपाय है दोस्तों, शाम के समय घर के ईशान कोण में गाय के घी का दीपक जलाएं। बत्ती में रुई के स्थान पर लाल रंग के धागे का उपयोग करें। साथ ही दिए में थोड़ी सी केसर भी डाल दें। यह माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने का उपाय होता है। धन प्राप्ति के लिए आपको यह उपाय जरूर करना चाहिए। अमावस्या के दिन ब्राह्मण को भोजन जरूर कराना चाहिए। अपने हाथ से ब्राह्मण को भोजन कराएं। साथ ही गौग्रास जरूर निकालें। पांच जगह ग्रास निकाले जाते हैं। इससे पितृदोष दूर हो जाता है, देवीय दोष दूर हो जाता है। दोस्तों, प्रत्येक अमावस्या के दिन घर में हवन जरूर करना चाहिए। अगर आप खुद कर सके तो खुद करें, नहीं तो आप किसी योग्य ब्राह्मण के द्वारा हवन जरूर कराएं। और शाम के समय माता लक्ष्मी जी के सामने दीपक जलाएं। साथ ही ईशान कोण में भी दीपक जलाएं। इससे आपकी मनोकामना पूरी होगी। अमावस्या के दिन भगवान शिव की पूजा का विशेष महत्व होता है। गाय के दूध से भगवान शिव का अभिषेक करना चाहिए। इससे मनोरथ पूरे हो जाते हैं और हर प्रकार की मनोकामना पूरी हो जाती है। दोस्तों, अमावस्या की रात को, अमावस्या वाली रात्रि को पांच लाल फूल और पांच जलते हुए दिए बहती नदी के पानी में छोड़ दें। यानी पांच दीपक आपको जलाने हैं और पांच ही आपको पुष्प लेने हैं, लाल पुष्प हों। प्रत्येक दीपक के साथ में एक एक पुष्प रख करके किसी पत्ते पर और आपको बहती हुई जली में, जल में जो है नदी में छोड़ देने हैं। इस उपाय से धन का लाभ होता है और आपकी सभी समस्याएं दूर हो जाती हैं।
दोस्तों, अमावस्या की रात्रि अगर आप काले कुत्ते को तेल चुपड़ी हुई रोटी खिला देते हैं, अमावस्या की रात्रि को शाम को प्रदोष काल में एक रोटी पर आपको तेल चुपड़ना है और उसे कुत्ते को खिला देना है। यह बहुत ही चमत्कारी उपाय है, आपको जरूर करना चाहिए। इससे आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी और जो भी परेशानी आ रही है इस दिन यह उपाय करने से दूर हो जाता है। इस उपाय से आपकी धीरे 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 सभी कार्य बनने शुरू हो जाते हैं। इस दिन शराब आदि नशे से दूर रहना चाहिए। इसके सेवन से आपके शरीर और भविष्य पर भी दुष्प्रभाव पड़ता है। अमावस्या के दिन घर में कोई भी तामसिक चीज़ नहीं बननी चाहिए। इस बात का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। अगर इन बातों का आप ध्यान रखते हैं तो आपको विशेष लाभ मिलेगा और आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। अमावस्या के दिन आप हनुमान जी का चोला भी चढ़ा सकते हैं। यह बहुत ही शुभ माना जाता है। अगर जो व्यक्ति अमावस्या के दिन हनुमान जी का चोला चढ़ाते हैं, उनके जीवन में आ रही सारी समस्याएं, धन की हो या किसी भी प्रकार की हो, सारी समस्याएं दूर हो जाती हैं। तो आपको यह उपाय जरूर करने चाहिए। यह उपाय बेहद ही चमत्कारी हैं, प्रभावशाली हैं और बहुत ही प्रभाव दिखाते हैं। किसी भी प्रकार की कोई परेशानी है, आपकी परेशानी दूर नहीं हो रही है, बार बार कोई ना कोई कोई ना कोई परेशानी आपको लगी रहती है, तो आपको यह उपाय जरूर करने चाहिए। दोस्तों, अमावस्या जब भी आए तो इन उपायों को आप जरूर करें। अमावस्या पर तुलसी के पत्ते या बेलपत्र बिल्कुल भी नहीं तोड़ने चाहिए। अमावस्या पर देवी देवताओं को तुलसी के पत्ते और शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाने के लिए उन्हें एक दिन पहले तोड़कर रख लें। धन लाभ के लिए अमावस्या के दिन पीली त्रिकोण आकृति की पताका विष्णु मंदिर में ऊंचाई वाले स्थान पर जरूर लगाएं। वह लगातार लहराती रहे तो आपका भाग्य शीघ्र ही चमक उठेगा। लगातार स्थायी लाभ होगा, धन का लाभ होगा और हर मनोकामना पूरी होगी। हर अमावस्या को गहरे गड्ढे या कुएं में एक चम्मच दूध डालें। इससे कार्यों में आ रही बाधाओं का निवारण होता है। इससे अतिरिक्त अमावस्या के दिन जौ दूध में धोकर बहाएं, इससे लाभ मिलता है। अमावस्या के दिन शनिदेव पर कड़वा तेल, काले उड़द, काले तिल, लोहा, काला कपड़ा और नीला पुष्प चढ़ाकर शनि का मंत्र आपको जरूर जपना चाहिए। श्री शनिदेवाय नमः। इससे आपको विशेष लाभ मिलेगा, आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। दोस्तों, अमावस्या के दिन किसी सरोवर पर गेहूं के आटे की गोलियां डालना बहुत ही शुभ माना जाता है और इस दिन हनुमान जी का चोला चढ़ाना भी शुभ माना जाता है।
अमावस्या के दिन सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर नित्य कर्मों से निवृत्त होकर पवित्र होकर व्यक्ति रोगी है उसके कपड़े से धागा निकालकर रुई के साथ मिलाकर उसकी बत्ती बनाएं। फिर एक मिट्टी का दीपक लेकर उसमें घी भरकर रुई और धागे की बत्ती लगाकर यह दीपक हनुमान जी के मंदिर में जलाएं। हनुमान चालीसा का पाठ करें, इससे रोग दूर हो जाते हैं। अगर किसी व्यक्ति को रेगुलर कोई ना कोई परेशानी लगी रहती है, रोग लगा रहता है, तो उसके जो कपड़े होते हैं उसमें से एक धागा खींच लेना है और रुई के साथ उसकी बत्ती बना लेनी है। अब ये बत्ती का दीपक बना करके हनुमान जी के सामने आप जला दीजिए, हनुमान चालीसा का पाठ कर लीजिए, उस व्यक्ति का रोग ठीक हो जाता है। या आग के पत्तों की माला बना के श्री राम लिख करके हनुमान जी को आप पहना दीजिए, इससे सारे रोग दूर हो जाते हैं। पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला के और वहाँ पर कच्चा जो सूत होता है, मोली जिसे बोलते हैं, वह मोली का धागा वहाँ पर लपेट दीजिए, सारी परेशानियाँ, सारी प्रॉब्लम दूर हो जाएंगी। दोस्तों ये उपाय बेहद ही चमत्कारी और प्रभावशाली है। मैंने बहुत सारे उपाय आपको इस वीडियो में बताए हैं, तो आप ये उपाय ज़रूर करें, आपको लाभ मिलेगा। जीवन में आ रही सारी समस्याएं, सारे दुख दूर हो जाएंगे। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में ओम नमः शिवाय, ओम पितृदेवताभ्यो नमः जरूर।